खबर लोवारू सोय जो आमरित सरोवर योचना के लिए खुदाई किये गए खाडी तलाब में जमागंदे पानी में तीन मासुमों का डूबने से मौत हो गया नहीं दर असल तीनों बच्चे और बच्चों के साथ तलाब के किनारे बनी पखडणी पर खेल रहे थे और भी बच्चे केलते समय तीन बच्चों तालाब में गिर गए और गिरने से उन तीनों बच्चों की मौत हो गई सुचना मिलने पर लोगों ने पोलिस की मदद से पानी में डूबे बच्चों को बाहर निकाला हलांकि पानी काफी कम था लेकिन उस दलल में फसकर तीनों बच्चों की मौत हो गई जब तीनों बच्चों को अस्पतार लेकर लोग वहां पर पहुँचे तो डॉक्टर ने उन्हें मृत घोशित कर दिया इसके बाद थाने के पास शव रख कर ग्रामिन वहां पर बैट कर जम कर उन्होंने बवाल काटा जिसके बाद प्रिशासन के अधिकारी धरने पर पहुँचे सुचना मिले जबी तीन बच्चे एक जो जोहोड जो निर्माना धीन है गाउं का गंदा पानी उसमें आता है उसके अंदर डूब गए हैं जिसमें सचिन कपिल और लखन ये तीन बच्चे करीब 9-10 साल के हैं तो तुरन तीन को जाकर के मौका पर पहुंचकर मैंने अपनी टीम के साथ जोहोड से निकलवाया और पोस्टमार्टम कराने के लिए लोहारू रेज कर पोस्टमार्टम कराने के बाद डैट वोड़ी वार्षान को सोंग वो गाड़ी के लिया है दूनों बाई